लेकिन बीती रात, रात को 10 बजे आनन फानन के अंदर दिल्ली पुलिस शिकायत करता को ही उठा ले। लेकिन से कि ये जो नकुल कश्यप है, इसको सुरक्षा भी दी जायो, एलजी साथ के संडक्षन के बिनाईं की ये हिमत नहीं हो सकती। दिल्ली विधान सभा में 2 जून 2023 को शिकायत करता नकुल कश्यप जी एक शिकायत करते हैं। दिल्ली सरकार में एक वरस्ट अधिकारी के खिलाफ और उस शिकायत पर संग्यान लेते हुए। दिल्ली विधान सभा की SCST कमेटी मिटिंग बोलाती है। ये दिल्ली सरकार के जो अधिकारी हैं जिनके बारे में शिकायत आई। ये है Y.B.V.J. राजशेखर जी जो की स्पेशल सेक्रेटरी हैं विजिलन्स के, स्पेशल सेक्रेटरी हैं सर्वसिज के। इनके खिलाब नकुल कर्शप नाम के एक लड़के ने शिकायत करी और शिकायत करता का ये कहना है कि उनके पिताश्री दिल्ली सरकार में स्वास्तर विभाग के अंतरगत कारेरत थे, on duty उनके पिताजी की मृत्ति होती है। और वो इस अधिकारी के कख्ष में उसके दफ्तर में जाते हैं, अनुकंपा के आधार पर नौकरी की गोहार लगाते हैं, चूकि परिवार में पिता का साया सर से उठ गया, भावनात्मक तरीके से और आर्थिक तरीके से जिस परिस्तिति से परिवार के लोग गुजर रहे हैं तो निश्ची तोर कर कोई भी व्यक्ति होता है तो वो चाहता है कि जल्द से जल्द उसे नौकरी मिल जाए ताकि जो एक पिता की जिम्मेदारी है उसको घर का एक जिम्मेदार बेटा निभा सके उसी संधर्ब में जब शिकायत करता इस अधिकारी से मुलाकात करते हैं तो यह अधिकारी अनुकंपा के आधार पर नौकरी देने की एवर्ज में शिकायत करता से पैसी के डिमांड करता है और जब शिकायत करता पैसा देने के लिए मना करता है तो यह अधिकारी जिनका नाम वीवी जे राजशेखर है, वो इस शिकायद करता के साथ बत्तमीजी करता है, गाली गलोच करता है, यहां तक कि उसे जात्वी शूचक शब्दों के साथ भी अजो है उसके सामने पेश आता है. इसे आहट होकर जब शिकायद करता ने अपनी शिकायत पुलिस को दी पुलिस ने संग्यान ना लिया नहीं लिया तो शिकायत करता ने सीधा ही दिल्ली विधान सभा के समक्ष स्पीकर साब के समक्ष दो जून को अपनी शिकायत पहले शिकायत दर्ज कराई पहले शिकायत के आधार पर दिल्ली विधान सभा की स कमेटी ने जो है 6 जून को मीटिंग जो है कॉल करी शिकायत करता की शिकायत को आधार मानते हुए और इस मीटिंग के अंदर वाई वीवी जे राजशेकर जी को आने के लिए दिल्ली विधानसभा की कमेटी की और से कहा गया जिसमें वो उपस्तित नहीं हुए और उन्होंने लिख़त में कमेटी के समक्ष दो हफ्से का समय मांगा कमेटी की और से दबाव बनता देख, कमेटी की और से दिली विधानसभा की और से संज़्ञान लेते हुए देख, इस अधिकारी ने शिकायत करता को दराना धंकाना शुरू करा, उसके खिलाप साजिष्य रचनी उसके घर पर ब्लैंग कॉल उसका लोगों के द्वारा पीछा करवाना ये तमाम चीजे होनी शुरू हुई और शिकायत करता ने इस बात के शिकायत भी दिल्ली विधान सभा को अपनी शिकायत पत्र के माध्यम से 10 जून को की ये सारे के सारे पत्र दिल्ली विधान सभा ये पास जो पत्र विधार हुआ ये सारी की सारी जो है शिकायते आप लोगों के समक्ष में रख रही हूं और 10 जून को जो शिकायत करता ने शिकायत रखी उसका का संज्यान लेते हुए सेस्टी कमिटी ने फिर 13 जून को जो है मिटिन बुलाई जिसके समक्ष बहुत ही संगी चुकि शिकायत थी शिकायत करता ने बहुत ही संगीन आरोप अपने पत्र के अंदर लिखे थे तो कमिटी ने इस बात को समझा कि दोनों लोगों को शिकायत करता को और जिसके खिलाब शिकायत उनको आमने सामने बुला कर इस बात को का संग्यान लेना चाहिए लेकिन कहते हैं शपत लेकर इस बात को कहते हैं कि उन्होंने जो दस जून को जान से मारने की धमकी डराने धमकाने पीछा करने और कंपेंड वापस लेने के लिए जो दबाव इस अधिकारी के द्वारा बनाया जा रहा है मैं जो भी कमेटी के सामने कह रहा हूं शपत पत्र पर उसन चिठी लिखी की इस प्रकार से दिल्ली में अनुकंपा के आधार पर अपने अधिकार को मांगते हुए जिस शिकायत करता के साथ गलत हुआ है उसने शिकायत करिये तो उसका पीछा किया जा रहा है उसे डराया जा रहा है धमकाया जा रहा है जान से मारने तक की धमकी दी जा और शिकायत करता को आपका महौल ऐसा बनाया जाए ताकि वो शांतिपूर्वक महौल में अपनी बात को कह सके और अपने अधिकार को पास सके लेकिन ये बेहदी दुखद है आज दो बजे शिकायत करता को दिल्ली पुलिस के समक्ष अपने बयान को दर्ज कराना था अपनी पात को रखना था लेकिन बीती रात रात को दस बजे आनन फानन के अंदर दिल्ली पुलिस शिकायत करता को ही उठा लेती है शिकायत करता को ही दिल्ली पुलिस जो है गिरफतार करकर लेकर चली जाती है तो जो अभी मैंने आपको सारी घटना बताई है अधिकारी की ये ग रुपे मांगना ये आपको क्या लगता है कि क्या वो अधिकारी सिर्फ अपने दम पर इस गुंडागर्दी को कर रहा है क्या वो अधिकारी अपने दम परी जो है इस थाय की फाइलों को रोक रहा है या पैसे लेकर फाइलों को आगे बढ़ाने का काम कर रहा है नहीं ऐसा ब बार-बार जरुवतमन्द लोगों के कामों को रोकने का प्रयास करें। और ना सिर्फ दिल्ली सरकार ना सिर्फ ऐसे कुछ अधिकारी जो लोगों के कामों को रोकने का प्रयास करते हैं या लोगों को कोई के बीच में डराने धमकाने का जो है डर का मोहल बनाने का काम करते हैं बलकि दिल्ली पुलिस भी जो पूर रोप से केंदर सरकार के आधीन आ गया है उसका परिवार पहले ही भावनात्मक तरीके से कितना तूटा हुआ है आर्थिक तरीके से वो परिवार किस प्रकार से जूज रहा है ऐसे परिवार को सपोर्ट करने की बजाए ऐसे यूवक को सपोर्ट करने की बजाए उस यूवक को जान से मारने की धमकी देना या पिर अपनी कंप्लेंड वापस लेने के लिए उसको रातो रात गिरफतार कर लेना दिल्ली पुलिस हो, एलजी हो या इस प्रकार के जो अधिकारी हैं ये बिल्कुल भी इन तरह के कामों को अंजाम नहीं दे सकते अगर केंदर सरकार का आशिरवाद या संडरक्षन इनको प् व्यक्ति के खिलाफ उठाई, लेकिन पूरा का पूरा शाशं, प्रशाशं उन खिलाडियों के ही खिलाफ खड़ा ओगया और जो आरोपी है उसको संडरक्षन देने का पूरा का प्रैस किया गया, आज दिल्ली में फिरसे ही साबित होता है कि जो हमारी केंदर में बैठ़ो वाले लोग है और ये बात सिर्फ कोई पॉलिटिकल बात नहीं है अगर मैं आज दिल्ली विधान सभा के परीसर में इस तरह की प्रेस कॉंफरेंस से आपको अवगत करा रही हूं इन विशों से अवगत करा रही हूं तो ये निश्चीत तोर पर बहुत ही गंभीर मुद्दा है क्योंकि ना तो जो आरोपी है जिसके खिलाफ शिकायत करता ने शिकायत दर्ज कराई है ना तो वो कमेटी के समक्ष पेश हुआ मतलब कि आप दिल्ली विधान सभा की कमेटी का भी अपमान कर रहे हैं दिल्ली विधान सभा का भी अपमान कर रहे हैं और ना ही शिकायत कर को सुरक्षा दिलाने के लिए भेजी गई कमेटी के द्वारा चिथी पर दिल्ली पुलिस ने कोई संग्यान लिया हुआ तो बिल्कुल इसके विपरीत की आपने शिकायत करता को ही उठा लिया शिकायत करता के खिलाफ ही आपने डर और भै का मौहल बना दिया और मैं तो यहा आने वालों की ऐसी तीन सो से साड़े तीन सो फाइले दिल्ली सरकार में इस जो है अधिकारी के अंतरगत आती है और अगर यह किसी से नौकरी की एवज में पांच लाट से दस लाक रुपे की डिमांड करते हैं तो लगबग प्रतेक्ष तवार पर 15-30 करोड रुपे का घो दिर्फो अपने लिए या अपने आसपास जो लोग है उनके साथ मिलकर इस तरह के शड़ेंत्रों को रच गए या बड़े अधिकारीों के साथ साथ लजी साथ की भी इसमें कोई मुख्य भूमी का है मैं दिली पुलिस से भी यह कहना चाहती हूँ इस प्रेस वारता के अधियम से कि यह जो नकुल कर्षप है इसको सुरक्षा भी दी जाए और इसके केस को की मजबूती को देखते हुए संग्यान ले तुरंत प्रभाव से यह जो अधिकारी है वाई वी वी जे राशेकर इसकी तुरंत प्रभाव से गिरफतारी भी होना ही चाहिए और जो है म मांग है जो इसकी मांग पत्र है उसको देखते हुए इसको तुरंत प्रभाव से इसकी नौकरी भी मिलनी चाहिए बहुत बहुत धनेवाद